नमस्कार किसान भाईयों आपका स्वागत है फार्मर्दा जर्नलिस्ट पर मैं हूं रेंदर पुर्षाद उत्राखंड के उधन सिंह नगर से आज हम एक इस्थानी किसान के पास आये हैं जो सब्जी का काम करते हैं और आप देख सकते हैं यह अभी इन्होंने यह बिंदी होगा ट्रेंग को अच्छा मनाफा हो सकता है और इन्होंने यह पॉली आउस भी बना रखा है और पॉली हाउस में अभी देखते हैं बात करते हैं शायदे धनिया बोएंगे इस समय इस समय धनिया जिस भी किसी दुकांदार के पास या किसान के पास होगा तो उसको आसनात अच्छा नाम आपका आसनात अच्छा यह पॉली हाउस देख सकते हैं पूरा उपर ते इन्होंने यह सरकार से ले रखा है तो आप थोड़ा था पॉली हाउस के बारे में बदाएंगे कि सरकार से आपने कब लिया क्या आपका खर्टे आया कि आप वैसी मिला अभी अब इसके बाद इसमें क्या करेंगे यह खेदू खाली है अब गुड़ाई करके इसको थोड़ा उकास देते हैं तो उसका असर कतम बजाएगा इसको अब धनिया बोएंगे और किनारे साइड से लाइन से टमाटर की किति दरेंगे अच्छा उपर रहेगा और धनिया अबने इसको प्राप्त किया उठ्दान विभाग से आपने संपर किया तो उन लोह ने आपको यह दिया तो यह इसके लिए कावच के काविदों की क्या जरूत पड़ी जरूत पड़ी अच्छा ख़तों में आपकी सान है नहीं है अधार काट देना अच्छा अपनी जमीन तो बाकी यह सब फिरी काए तो यह जब खराब हो जाए रहा है तो इस लिए पोलि महाँ है अच्छा आपका किसान भाजिवास निकले से बड़ी 27 अ'll你可以 निकलते हैं बडध गर्मी मुह आपको आफको अफ इसे पहले इसमें क्या था इस से फ़ले मिर्च था निकाल लिया आसा अप देख सकते हैं दो महिने का पोदा है तो अब इस के बाद जब ये फल आएगा इसमें तो महग है तो को कर दो की हमेशार श्मादी थी नदी कि नारे पहने है तो खतम हो गए जो खाले खेतों में अदिक यह लगा रिगा रहा कि तो कि आपकी यह वह बची है तो इसमें आपको अच्छा बेच्वीट होगा ता आप इसको में आप इसको मैं अच्छाव कि दॉपाइट नांदी बा सब्सक्राइब करें जानकारी बहुत से अपने जीवन में मुनाफ़ा कमा सके आज की वीडियो में इतना ही फी मिल देंगले वीडियो में नमस्कार झाल झाल